हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं my room chapter के question and answer English class seven. तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को, जो चूज the correct answers है, यानी दिए गए ऑप्शंस में से हमें सही आंसर्स को चूज करने हैं। तो मैं क्या किया हूँ, डायरेक्टली यहाँ पर आंसर्स लिख दिया हूँ, ठीक है। तो पढ़ते हैं पहला question, the things in the speaker's room are not of a great value as per common perceptions. यानी जो पोएट का रूम था उसके रूम में जितनी भी चीज़ें थी वो क्या थी, ज़्यादा वैल्यू की नहीं थी, ठीक है, not for great value. किसके अकॉर्डिंग, पोएट के अकॉर्डिंग या पोएट के परसेप्शन से जितनी भी चीज़ें उसके रूम में थी वो ज़्यादा ग्रेट वैल्यू या वैल्यूएबल नहीं थी। क्वेश्चन टू पढ़ते हैं, the things in his room get value when consider that they are belonging of the great poem poet, ठीक है। यानी जो पोएट के रूम में जितने भी चीज़ थे वो कब कहलाता कि जो, जो भी चीज़ें हैं वो काफ़ी क्या है, वैल्यूएबल है या वो चीज़ें हैं जो पोएट से बिलोंग करता है। तो इसका आंसर है और the belonging of the great poet, यानी जितनी भी चीज़ें पोएट के रूप में थी उसको वैल्यू तब दिया जाता जब वो किसी पर्सन को मालूम होता कि जो भी चीज़ें हैं वो क्या है, उस पोएट की है या उस कवि की है, ठीक है। फॉर एग्जांपल समझते हैं, जैसे हमारे सामने कोई भी चीज़ें रहती हैं, ठीक है, अगर हम उसके बारे में नहीं जानते या उसके ऑनर के बारे में नहीं जानते तो हम लोग उसके वैल्यू का अंदाज़ा नहीं या पता नहीं लगा पाते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पर जो भी चीज़ें पोएट के रूम में है, अगर हम पोएट के बारे में जानते हैं कि हाँ वो ग्रेट पोएट है या ये जो वो जो चेयर है उस पोएट का है या उस पोएट से बिलोंग करता है या टेबल से, ठीक है, तब उस चीज़ की ज़्यादा वैल्यू हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, the speaker feels that he can not be separated from the things in his room. यानी जो पोएट है वो सोचता है कि वो अपनी चीज़ों से कभी भी अलग नहीं हो सकता है, ठीक है। तो आंसर ए है he can not be separated from the things in his room, जो भी चीज़ें उसके रूम में है वो कभी भी उससे अलग नहीं हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन फोर है, the speaker leads a very simple life style. जो स्पीकर यानी पोएट कवि है वो अपने लाइफ को काफ़ी सिंपली क्या करता है, बिताता है या काफ़ी सिंपली जीता है, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्थ है, the speaker feels that he lends his book, his table and bed his own personality and thus they assume value, ठीक है। यानी जो स्पीकर है मीन्स जो पोएट है, कवि है, वो कहता है जितनी भी उसके चीज़ें हैं, बुक्स हैं, टेबल्स हैं या बेड है, वो कहता है कि उसकी वैल्यू जब होगी, यानी उसकी वो क्या करता है, अपने चीज़ों को खुद उसको क्या करता है, अज्यूम करता है कि जो भी चीज़ें हैं उसकी खुद की पर्सनालिटी की है या उसके, अ, चीज़ें जो हैं खुद की है, इसलिए वो अपने चीज़ों को वैल्यू देता है, ठीक है। His own personality and thus they assume value. B think and answer question 6 है, पूछ रहा है how do you feel when you go to a museum. आप किस तरह फील करते हैं जब आप एक म्यूजियम में जाते हैं dedicated to a famous personality, या किसी भी, अ, फेमस पर्सनालिटी का आप कोई भी चीज़ें म्यूजियम में रखा हुआ देखते हैं, and some of his और हर पर्सनल बिलोंगिंग ऑन डिस्प्ले, यानी कुछ भी चीज़ें रखा होता है किसी, अ, महान व्यक्ति का कोई भी चीज़ें, अ, म्यूजी-, म्यूजियम में रखा होता है तो आप किस तरह फील करते, अ, फील करते हैं, ठीक है, महसूस किस तरह करते हैं। तो इसका आंसर है when I visit a museum dedicated to a famous person and see his और her things on display, I feel as though I have been given a window into a person's life. यानी मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, इस लाइन का मतलब है कि कोई भी चीज़ें म्यूजियम में रखी हुई रहती है तो वो जो चीज़ें हैं वो काफ़ी महान व्यक्ति से अगर वो बिलोंग करती है तो क्या होता है, मुझे ऐसा फील होता है कि मुझे कुछ उस पर्सन के बारे में या उस महान आदमी के बारे में जानने का मौका मिला या अवसर मिला। So I can get a better sense of his और पर्सनालिटी, और मैं उसके पर्सनालिटी से या उसके सामान को देख के उसके पर्सनालिटी का अंदाज़ा थोड़ा थाड़ा जरूर लगा सकता हूँ, ठीक है। The kind of life he she lived, यानी उन सामानों से हम लोग क्या करते हैं, अंदाज़ा लगाते हैं म्यूजियम में देख के कि ये जो सामान है जिस व्यक्ति का है, जो भी थिंग्स है, ठीक है, वस्तु है, वह अपनी लाइफ को किस तरह से जिया होगा, ठीक है। Even common household object have a wonderful story to tell about the persons, और हमारे पास काफ़ी अच्छी स्टोरी होती है उस पर्सन के बारे में किसी और दूसरे से बात करने में या किसी दूसरे में बताने, किसी दूसरे से बताने में। क्वेश्चन 7 है, Personification is a technique where a poet windows non-humans, non-living things with human qualities, find the lines that personify the things in the speaker's rooms. यानी आप जो भी चीज़ें पोएट के रूम में थे आप उसको क्या करिए, पर्सनिफाई करिए या उसको डिस्क्राइब कीजिए, आखिर में उसकी वैल्यू क्या है। तो इसका answer the chair on which, यानी जो पोएट है वो कहता है जिस चेयर पर मैं बैठता हूँ would break its over step old heart, यानी मैं अगर उस चेयर को कचरे में फेंक दूँ तो उस चेयर की जो होगी दिल टूट जाएगी या वो जो चेयर है मुझसे रूठ जाएगा, ऐसा पोएट बातें करते हैं। A personality I give they will lose when I am dead, यानी जो भी पर्सनालिटी मैं उन, यानी उन चीज़ों के चलते मुझे मिलता है या मैं उन चीज़ों को देता हूँ वो क्या हो जाएगी, पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी अगर मैं मर जाऊँगा यानी इस दुनिया से चला जाऊँगा। Sometimes on entering my rooms they will look at me with fear, यानी कभी कभार जब मैं अपने रूम में घुसूंगा यानी मैं एंट्री करूंगा तो वे मुझे काफ़ी डर से यानी भय से मुझे देखेंगे, ऐसा पोएट कहते हैं जो भी वस्तु है। क्वेश्चन एट है find the words in the poem that rhymes with die, room, above. ठीक है, यानी जो डाई है, रूम है ना अबव है, इस तीनों का क्या करना हमें राइमिंग वर्ड्स लिखना है। ठीक है, तो डाई का राइमिंग वर्ड हो जाएगा क्राई, रूम का राइमिंग वर्ड है डूम एंड अबव का राइमिंग वर्ड है लव। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने नोटबुक में अच्छे से लिख सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.